हेलो गाइस जो फाइंडर में आपका स्वागत है बात करते हैं आज हम UPFCI की कट आफ के बारे में कि UPFCI की कट आफ कितनी रहने वाली है 100% एकदम सही अनलाइज होगा पेपर के लेवल और अटेंडेंस को लेकर एकदम परफेक्ट तो बने रहना मिरसाथ वीडियो में आप भ टोटल पोश्टे कितनी हैं टोटल फोम कितने भरे गए हैं और कितने अपसेंट रहे हैं ठीक है तो पहली बात यह पता होने चीए जैसे कि हमको पता है कि जो टोटल पोश्टे है वह 408 थी फोम जो है चार से पांस लाग फिल हुए थे अकोर्डिंग टू न्यूस पेपर और अधर वैब से ठीक है ऑफिशल वैब से ओफिशल इसका कोई नोटिस नहीं है बट इतने हो सकते हैं फॉम फिल्ट क्योंकि आपको बता है अधर स्टेट में भी फॉम भरे थे और खुद यूपी की जन संक्या तो आपको पता ही है ठीक है अब बात करते हैं एपसेंट क के लेवल को लेकर जो कि सबसे इंपोर्टन फैक्टर अधा करती है आपकी कट ओफ को बारे में देखिए सबसे पहले बता हूं मेरे साब से तो यूपी फसी पेपर में थोड़ा सा धोखा हो गया यहां पर जो हमारी वेकैंसी थी वह एट पास की वेकैंसी थी ओनली और पे अब बात करते हैं हिंदी को लेकर जो हिंदी थी थी कि वह बिल्कुल इजी थी अगर आप इसमें नंबर गल्त करते हो तो इसमें टोटली आपका फॉल्ट होगा इंग्लिश इजी से मोडरेट की कैटेकरी में रखते हैं क्योंकि हाई लेवल की थी नहीं इजी कुछ- और कुछ-कुछ मोडरेट थी इंग्लिश शाय सबको कटिन लगती है यूपी में खैर इंग्लिश बहुत ही कम आती है पेपर्स में तो शायद कटिन लगती होगी बात करते हैं मैथ के बारे में तो मेरे साब से इसको लो लेवल का ही मानेंगे बट मैंने फिर भी इसको मीडियों में खाली में अब अब बनता है कि मैं आपको बता टोटल पंदरा कोश्यन आए थे इसमें से आपँक चाहें तो पंदरा की पंदरा भी कर सकते हैं ऑप फिर भी मैंने तिरा लिया है क्योंकि तेरा तो यह अचीवड़ है अगर कोई बच्चत तयार ही कर रहा है उ में इंग्लिस पे अच्छी कमाइंडर नहीं कि जा सकती चाहें वो पेपर बहुत ही इजी लेवल का भी हो अब बात करते हैं हिंदी के बारे में तो दीगे 15 में से आप चाहें तो 15 की 15 हिंदी में लगा सकते थे पर फिर भी यह का तो कोशन अगर डाउट फुल में गल्थ हो जाए तो 14 नंबर देखें इतने आपको चीव करने ही पड़ाएंगे अगर आप तयारी कर रहे हैं क्योंकि दस आठ पास का एक्जाम था आप बात करते हैं रीजिनिंग के बारे में तो 15 के 15 रीजिनिंग भी आप कर सकते थे और बच्चों ने किये भी होंगे पर फिर भी मैं 14 नंबर लेके चल रहा हूँ और यह बात आती है यहाँ पर जीके और करंट अफेर की ठीक है जो एक टॉफ पोश्चन बन गया था इस एक्जाम में यहाँ पर बच्चों को सा धोका होगे कि 60 नंबर की जीके और करंट अफेर दे दी जबकि मेरे खियादे 30 30-30 का भी पैटरन बनता है फिलाल एक्जाम में हर एक देगा 30-30 का भी पैटरन बन रहा था और यूपी में थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया शायद ज्यादे फॉर्म को देखकर ऐसा किया है ज्यादे लोगों ने अपलाई किया इस वजह से पेपर टब बनाया है जो भी हो सकता है ठीक है 40-45 नंबर के बीच जो है आपके जीके या करंट रफेर के हो सकते हैं क्योंकि दिखी 40-45 नंबर आपको लेने ही पड़ेंगे इस लेवल पर आके फॉर्म भी जादे फिलो हैं और पोश्टे भी कम हैं और इसमें नेगटिव मार्किंग भी नहीं थी अगर अगले 30-60 मेंसे आपको 30 कोस्चन तो आते ही होँगे न अगले 30 मेंसे अब 10-15 कोस्चन तो टुक्के मारके भी ठीक कर सकते हैं 10 तो यह अपरॉक्सिमेट कर सकते हैं इसलिए आपके 40 नंबर बन ही सकते थे अब बात कट ओफ जो है इसके अराउंड घूमने वाली है यह कट ओफ जो है यह 95 यह ऐसी अप्रॉक्सिमेट बनी है अब बात करते हमारी कट ओफ के बारे में देखिए जो कट ओफ रहेगी वह मेरे सबसे 95 से 105 के बीच में रहेगी ठीक है 105 से उपर जाने कोई मतलब नहीं बनता इतने हाई लेवल के पेपर में चाहे कितने भी लोगों ने अपलाएगी हो कितने भी इंटलिजेंट बैथे हो पर 105 से उपर कट ओफ नहीं जाएगी अगर आप मेरी कट ओफ से एगरी है तो प्लीस कमेंट में बताना कि आप एगरी है नहीं और दिखी अगर आप चैनल पर नहीं है तो प्लीस सब्सक्राइब जुरूर कर देना मेरी चैनल को जैसी रिजल्ट से रिगार्डिंग कुछ भी अपडेट आती है छोटी सी भी अपडेट रिजल्ट के रिगार्डिंग तो आपको इस चैनल पर तुरंत वीडियो मि कर देना ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कोश्चन के साथ थैंक यू गाइस फूल अवन सपोर्ट धन्यवाद